दस सब्जेक्ट्स हैं। तो उसमें सबसे पहले मैं बात करूँगा कि आपको किस चीज़ पे फोकस करना है। मैथ्स प्लस एप्टी, ठीक है। हमारे टाइम तक इन दोनों से बीस क्वेश्चन आते थे, अभी तीस क्वेश्चन तक आने लगे हैं। तीस क्वेश्चन का मतलब सिक्सटी मार्क्स, ठीक है। इसमें आपको जितने आप मार्क्स फैच कर सकते हो आपको यही मेहनत करना है, क्योंकि आपका जो मैथ्स के जो फॉर्मुलेज रहेंगे आप उसकी प्रैक्टिस कर सकते हो। आपको ये पता है कि मेरी चीज़ यहाँ मतलब मैथ्स के जो क्वेश्चन हैं वो उन्हीं सेट ऑफ फॉर्मुलाज में से आने वाला है, उसी सिलेबस में से आने वाला है। इसका एक तरीके से डिफाइंड सिलेबस आपको मिला हुआ है। Aptitude सबका इनबिल्ट रहता है थोड़ा सा, और आप टीचर्स की मदद से भी आपको उसको एनहांस कर सकते हो अपना। तो इसमें आपको टारगेट रखना है आपका 45 टू 50 प्लस आए, और बाकी सब्जेक्ट में आप किसी को कुछ रखें ना रखें, लेकिन मैथ एंड Aptitude आपको एकदम ए वन रखना है। आपको इसमें एकदम ऐसा नहीं रखना है कि ईएससी की तैयारी कर रहा हूँ तो मैथ की जरूरत नहीं है, गेट में आता हो तो, लेकिन ईएससी में आपको इस चीज़ पे ही फोकस रखना है, क्योंकि फर्स्ट पेपर में इसके अलावा कोई भी सॉलिड मार्क्स नहीं है। इसके अलावा जितने भी सब्जेक्ट्स हैं सारे के सारे आपको कोई आप श्योरिटी नहीं है उसमें कितने मार्क्स रहने वाले हैं, कहाँ से पेपर आएगा, क्योंकि यूपीएससी ने इन बाकी के जो आठ सब्जेक्ट्स हैं उनका कोई डिफाइंड सिलेबस नहीं दिया है।